Narrow minded का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Narrow minded का मतलब होता है संकीर्ण सोच वाला, ओछा या संकीर्ण विचारों वाला, यानी कि जो व्यक्ति ब्रॉड माइंडेड नहीं होता या जिसकी सोच थोड़ी संकीर्ण होती है या जो छोटी छोटी चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देता है या छोटी मोटी बातों पर ही उलझा रहता है, तो ऐसे व्यक्ति को Narrow minded कहा जाता है। यानी कि narrow minded describes someone who is unwilling और unable to consider different perspectives, ideas or opinions. It suggests a lack of openness or tolerance towards viewpoints that differ from one's own. Narrow minded individuals may be rigid in their thinking, resistant to change and quick to dismiss alternative viewpoints without giving them fair consideration. यानी कि जो व्यक्ति अपने आप जो पुरानी बातें हैं या जो भी चीज़ें हैं उनमें ही वो खुश होते हैं और नई चीज़ों को वो जल्दी से एक्सेप्ट नहीं करते और उनके लिए उनका ही पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो सही होता है, वो दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को बिना सोचे समझे ही जो रिजेक्ट कर देते हैं, तो ऐसे व्यक्ति को Narrow minded कहा जाता है, यानी कि जो खुले दिमाग से नहीं सोच सकता।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।